प्रेंट किसी भी देश की डेवलोप्मेंट जर्णी में एक समय ऐसा आता है जब सारी परिस्तितियां उसके फेवर में होती है जब वो देश अपने आपको आने वाली कई सदियों के लिए मजबुद बना लेता है मैं भारत के लिए आज वही समय देख रहा हूँ और जब मैं हजार साल की बात करता हूँ तो बहुती समझदारी पूरवक करता हूँ कि यह ठीक है कि किसी ने हजार सब्दक भी सुना नहीं हजार दीन का नहीं सुना तो उसके लिए तो हजार साल बहुत बड़ी लगती है लेकिन कुछ लोग होते हैं जो देख पाते हैं ये टाइम प्रियर ये कालखन वाक कही अभूत पूर्वा है एक प्रकार से वर्च्य साइकल शुरू हुई है ये वो समय है जब हमारी ग्रोथ रेट लगातार बढ़ रही है और हमारा फिस्कल डेपिसिट घट रहा है ये वो समय है जब हमारा एक्सपोर्ट बढ़ रहा है और करन्ट एकाउंट डेफिसिट कम होती जा रही है ये वो समय है जब हमारा प्रोड़क्टिव इन्वेस्टमेंट रेकॉर्ड उंचाई पढ़ है और महंगाई नियंतर में है ये वो समय है जब ऑपर्चुनिटिज और इनकम दोनों बढ़ रही है और गरीबी कम हो रही है ये वो समय है जब कंजम्शन और कॉर्परेट प्रफिटिबिटी दोनों बढ़ रही है और बैंक एन्पीए में रेकॉर्ड कमी आई है ये वो समय है जब प्रोड़क्शन और प्रोड़क्टिविटी दोनों में वृद्धि हो रही हो और ये वो समय है जब हमारे आलोचक अल्टाइम लो है